नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका NewzWorldIndia में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं उत्तराखंड की खास खबरों पर। मुख्यमंत्री Trivendra singh rawat की अध्यक्षता में प्रदेश मंत्रिमंडल की बैठक होगी। बैठक साढ़े चार बजे से मुख्यमंत्री आवास पर होगी। बैठक में अगले महीने से स्कूल खोले जाने के प्रस्ताव पर निर्णय हो सकता है। फरवरी के पहले हफ्ते में छठवीं से ग्यारहवीं तक कक्षा शुरू किए जाने की संभावना जताई जा रही है। शिक्षा मंत्री पहले ही इसकी घोषणा कर चुके हैं। Lalkuan प्रदेश में आगामी 2022 की विधानसभा चुनाव को देखते हुए समाजवादी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर सत्यनारायण सचान के निर्देशन पर तीन दिवसीय कुमाऊं दौरे पर निकले समाजवादी पार्टी के प्रदेश कोषाध्यक्ष एसके राय का नगर सपा कार्यकर्ताओं ने भव्य स्वागत किया। कोषाध्यक्ष SK Roi ने आयोजित प्रेस वार्ता में पत्रकारों से कहा है कि सपा किसानों और विकास के मुद्दों को उठाकर आम जनता के बीच जाएगी। उन्होंने कहा है कि प्रदेश को बने बीस वर्ष हो गए हैं, लेकिन भाजपा, कांग्रेस, बसपा हो या यूकेडी, सभी दलों ने राज्य की आशाओं को धूमिल किया। हरिद्वार में जिला पंचायत बोर्ड की बैठक में जमकर हंगामा हो गया। हंगामा ऐसा रहा कि पंचायत सदस्य एक दूसरे को मारने के लिए उतारू हो गए। मामला इतना बढ़ गया कि जिला पंचायत सदस्य चौधरी विजेंद्र सिंह अपनी कुर्सी से खड़े होकर मारपीट करने पर उतारू हो गए। इस दौरान जमकर तीखी बहस हुई, नोकझोंक और मारपीट की स्थिति बन गई। जिला पंचायत अध्यक्ष और अन्य सदस्यों ने बामुश्किल मामले को शांत कराया। Lalkuan के नाले में मगरमच्छ देखने से हड़कंप मच गया। मगरमच्छ देखने के लिए लोगों का तांता लग गया। वहीं बताया जा रहा है कि नाले में कई मगरमच्छ हैं, जिनसे लोगों को जान का खतरा बना हुआ है। फिलहाल वन विभाग मगरमच्छ को पकड़ने के प्रयास कर रहा है। मैदानी इलाकों में शीतलहर परेशानी का कारण बन सकती है। मौसम विभाग इसकी चेतावनी जारी कर रहा है। मौसम केंद्र देहरादून के निर्देशक विक्रम सिंह ने कहा है कि प्रदेश के मैदानी इलाकों में कई जगह शीतलहर चलने के आसार हैं। वहीं देहरादून में भी इसका असर देखने को मिल सकता है। शहर में अधिकतम तापमान इक्कीस व न्यूनतम तापमान चार डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान। देहरादून में कोरोना की वजह से तय कंटेनमेंट जोन के बाहर सभी गतिविधियों को सामान्य करा जा चुका है। राज्य के बाहर और भीतर आवाजाही के लिए अलग से किसी अनुमति की जरूरत नहीं होगी। स्मार्ट सिटी पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कराने की अनिवार्यता खत्म हो गई है। हालांकि कुंभ मेले को देखते हुए अलग से SOP जारी की जाएगी। फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। बने रहिए NewzWorldIndia के साथ। नमस्कार।